नमस्कार मैं हूँ मुसकान अजमानी और आप देख रहे हैं प्रदेश को विश्वसनिया चैनल प्राइम टीवी चलिए दिन के शुरुवात करते हैं कुछ बड़ी खबरों के साथ संबल में जिला अध्यक्ष विजय शर्मा के नेतर्तु में सैकडो कॉंग्रेस कार करताओं ने दिल्लि पॉल्च कर पूर्व अध्यक्ष और कॉंग्रेस नेतर राहूल गांधी के समर्थन में कल प्रदर्शन किया कॉंग्रेसियों ने केंद्र सरकार के खिलाफ नारेबाजी करते हुई कहा कि ये सरकार कॉंग्रेस पार्टी और उनके नेताओं को पदनाम करने की कोशिश कर रही है आपको बता दे कि हेरार्ड मामले में एडी ने राहूल से सोमवार को करीब 10 घंटे तक पूछताच की रहूल से हुई लंबी पूछता से कॉंग्रेस बिफर गए जिसके बाद बीते दिनों कई जगों से प्रदर्शन की खबरे सामने आई थी राबरेली नर्पत गंच पुलिस चौकी से कुछ कदम की दूरी पर ग्राम प्रधान पंकत सोनी का घर है जहां कुछ लोगों ने ग्राम प्रधान के घर पर हमला करते हुए उनके घर पर दो पहिया वाहन और चार पहिया वाहनों को जला कर राक कर दिया वह जब ग्रामीडों ने प्रधान के घर से आख की लप्टे उठती देखी तो आन्न फानन में उन्होंने पुलिस को इस पूरे मामले की जानकारी दी जबकि इस मामले पर प्रधान का खहना है कि प्रधान पत्की रंजिश को लेकर ये हमला क्या गया है जिसके बाद से ही पूरे गाउं में धैशत का महल है तो खबर रैबरेली से निकल के सामने आ रही है जहां चर्मराई कानून विवस्ता की पोल खोलती हुई तस्वीर एक बार फिर देखने को मिल रही है जहां पुलिस चौकी से महज चंद कदमों की दूरी पर ही ग्राम प्रधान का घर है जहां पर जानलेवा हमला क्या गया इस दोरान प्रधान के घर के बाहर मौझूद दो पहिया और चार पहिया वहनों को जलाने की कोशिश भी की गई वैस पूरे मामने के बाद से ही पूरे गाओं में दहशत का महौल भी देखने को मिल रहा है हरदोई में पिहानी ब्लॉक के बिजगवा में पूर प्रधान की जाच फ्रश्ट अचार की बेट चर्ती नजर आ रही है करीब नौ महीने बाद शुरू होई जाच पारदर्शिता के साथ नहीं करने का अधिकारियों पर आरोप लग रहा है जिलाउद्यान अधिकारी और सहायक अभियंता नलकूब द्वारा बिजगवा की इस्थलिय जाच की गई लेकिन कहा गया कि बिना अभिलेक के सादे कागस पर जाच की जा रही है जिसमें ग्राम विकास अधिकारी विमलेश वर्मा और पूर्व प्रधान द्वारा बिना बिल बाउचर और अभिलेकों के जाच कराई जा रही है मामले में अधिकारी लापरवाही बरत रहे हैं और सीडियो अकांग्शराना के निर्देशों का खुलेया मजाग बनाये जा रहा है ग्रामीडों ने आरोप लगाया कि जाच बिना तथ्य और पूर प्रधान को बचाने के लिए की जा रही है खबर हर दोई से सामने आ रही है जहां पूर प्रधान बिजगवा की जाच के मामले में जो अधिकारी है वो लगतार लापरवाही बरत रहे हैं साथी साथ ग्रामीडों ने इस दोरान ये भी आरोप लगाया है कि जाज मिना तथ्य और पूर प्रधान को बचाने के लिए की जा रही है साथी साथ सीडियों कांग शराना के निर्देशों का भी खुले आम अधिकारी हो द्वारा मजाग बनाये जा रहा है जिससे वो पूर प्रधान को बचा सके इस खबर पर जादा जानकारी के लिए हमारे समवादाता हर्शिराज सिंग जुर चुके हर्शिराज हर दोई में जो भरष्टाशार का मामला निकल के साबने आ रहा है जिसमें अधिकारी लगातार पूर प्रधान को बचाते हुए नजर आ रहे है तो क्या कुछ है ये पूरा मामला प्रधान को बचाने की कोशिस की जा रही है जो अब लेक है और उसे इसली जातना कराके कहीं कहीं इनको बचाने का बचाने की जा रही है अब पूर पूरा मामला निकल के सामने आ रहा है लगातार इसकी वीडियो भी वाइरल हो रही है तो अब तक क्या कुछ कारवाई की गई है उन अधिकारियों के खिलाफ जो इस मामले में कोई एक्शन नहीं ले रहे है अब ही कुछ नहीं जो सिकायद करता है उनके बताने के मुताबर तो ग्रामीरों ने जो जैसा बताया है कि उच्छा धिकारी का पर सिकायद करेंगे लेकिन उच्छा धिकारी भी कोई संग्यान नहीं लेते हैं जैसा कि मैं बता चुका हूँ सिकायद करता ने नौ मा पहले दी सिकायद की लेकिन यहां के स्वीडियो और डियंग काहत कोई भी संग्यान नहीं नहीं लेते हैं अब देख सकते हैं नौ मा बाद जाँ चो रही है लेकिन अधिकारी कोई भी संग्यान लेने को तयार नहीं है ज़्यादा करता है जब सिकायद की तो फिर्व लेटर पे एक जाँच चल रही है वो भी मौके पे अभी लेक बिल बाउचर है नहीं अगर बिल बाउचर अब एक तरजाज कराई जाए जाए तो पहीं करें बश्चा चार पूरा खुल दिलाएगा इससे पूरा खुलासा होगा हचराज अब इस खबर पर लगतार अपनी नज़र बनाये रखेगा फिलहाल हमारे साथ जानकारी सांज़ा करने के लिए धन्यवाद खबर और एया से है जहां कार सवार लोगों ने सतर वर्षिय वरिद महिला से सोने की चेन लूट ली और फराह हो गए पीडित ने घट्टा पर जानकारी देते हुए बताया कि एक पार्टी से होकर वो लौट रही थी तबी कार सवार लोगों ने उसे घर छोड़ने की बात कहते हुए उसे कार में बिठा लिया और सून सान जगा पर ले जाकर उसके सारे जेवरात उतरवा लिये वई पीडित महिला ने इर्वाकटरा थाने में पहुचकर मामले की शिकायत की है वैथाना द्यक्ष राम सहाई पटेल ने बताया कि महिला की तहरीर के आधार पर अग्याद व्यक्तियों के खिलाफ मुकदमा दर्च कर लिया गया है जल्द यारोपियों को भी गिरफतार कर लिया जाएगा खबर और यह सामने आ रही है जहां पर बदमाशों के हौसले इसकदर बुलंद हो चुके है कि उन्होंने एक बुजर्ग महिला को ही लूट का शिकार बना दिया भुजर्ग कर दोएग सार जाए रहे हैं कहां जा रहे हैं मारनो आतो बना ओट्ते लुजर्ग जाता var एक घोला चाल रह कारते हिए को इन्हां बता अवेक हैएं कर अबन गर्स नंचल्ग की चकार अजर्ग कारते है गाड़ी किस कलर की गाड़ी थी तिलेटी कलर गाजेबाद थाना इंदरापुरम छेत्र के नीति-खंड इलाके में बदमाशों के हौसले सकदर बुलंद हो चुके हैं क्यों उन्हों ने एक नीजी कंपनी के कलेक्शन एजेंट से बाइक सवार बदमाशों ने डंडा मार कर करीब 10 लाग की लूट को अंजाम दे दिया। वैस मामले पर जानकारी मिलते ही मौके पर महचे पुलिस मामले की जांच परताल में जुट गई है। जिसके लिए चार आला गलक टीमें भी गठित कर दी गई है और जल्दी आरोपियों की गिरफतारी भी पुलिस द्वारा कर ली जाएगी। सुल्तानपूर में मारपीट का एक वीडियो सोशल मीडिया पर वाइरल हो रहा है। बताया जा रहा है कि जमीनी विवात के चलते विपक्षियों ने पूरे परिवार की जम कर पिटाए की। फिल्हाल इस मामले में पुलिस ने पीडित की तहरीर पर मुकदमा भी दर्श कर लिया है। साथी मामले की जाँच परताल में भी जुट गई है। वही मारपीट में घाई लेक व्यक्ती का अभी भी जिलस पताल में इलाज चल रहा है। फरीदाबाद के सत्पूरा इलाके में इस्थित सावित्री ओयल ट्रेडिंग कमपनी पर सीम फ्लाइंग ने सूचना के आधार पर छापे मारी करते हुए वहां से पैकिंग किये जाने वाले राइस ओयल, मस्टर्ड ओयल और तिल के तेल के सैंपल लेने के बाद उन्हें जाँच के लिए भेज दिया है। वैस दोरान सीम फ्लाइंग के अधिकारी ने बताया कि उन्हें सूचना मिल रही थी कि यहां पर ओयल पैकिंग की जाती है। इसी आधार पर उन्होंने स्वास भाग की टीम के साथ चापे मारी करते होए तेलों के सैंपल लिए हैं जिन्हें जाच के लिए भी भेज दिया गया है। लिए हैं जिसके गार्ण के जाच सेंपल डोक्टर साव भरे हैं कि यहां पर तीन तरह आए हैं ब्राइड मझमेड मेरा राइस ब्रैन ओल है तेल का तेल है और और सब्सक्राइड ब्राइंकर करते हैं यहां तेल बनता हैि यह चैनल बंक में खरीदे हैं उसको पैक करके मस्टर्ड ओयल की रिवाइंड की और कुछ नहीं है ब्रांड मेरे सब जैनुवार है अपने रैडर्स पर है बलरामपुर में पानी के लिए दो सगे भाईयों की गोली मारने वाले ग्राम प्रधान को आखिरकार पुलिस ने गिरफतार कर लिया गिरफतार प्रधान के पास से अवैद देसी असलहा भी बरामत क्या गया है थाना देहात के ग्राम इमलिया में घटे तक घटना में राजकुमार नाम के क्योग की मौत हो गई थी जबकि शिवकुमार गंभीर रूप से घायल हो गया था आपको बता दे कि बीते कुछ दिनों से प्रधान सुनील बाबा ने टूब्विल का सरकारी पानी रोग दिया था और इसी को लेकर काफी विवाद हुआ था वहीं मामले पर पुलिस अधीकशक राजेश सकसेना का कहना है कि सियो सिटी वरुन मिश्रा के नेतरितु में बहत सफलता लगी है पुलिस ने तीन शातिर चोरों को गिरफतार करने में बड़ी सफलता हासल की है पकड़े गए शातिर चोरों के पास से तमंचा और मोटर साइकल भी बरामद हुई है अब पुलिस ने चोरों पर एक्शन लेते हुए उन्हें जेल भेज दिया है तो खबर इ के वरिया से सामने आ रही है जहां तीन शातिर चोर पुलिस के हत्थे चड़े इस दौरान पुलिस ने इन तीनों ही चोरों को गिरफतार करते हुए जेल भेज दिया है शाजहापुर के सदर बाजार थाना चेत्र के महला बाट जई प्रथम में मलहार टाकीस पर रखे ट्रांसफार्मर में भी शनाग लग गई आग की वज़े से पास में खड़ी कार भी उसकी चपेट में आ गई वई घटना की जानकारी मौके पर बिजली विभाग और फैर ब्रिगेड की टीम को दी गई सूचना पर पहुचे दमकल कर्मियों ने कड़ी मशक्कत के बाद आग पर काबू भी पा लिया मौन्नूगंज कबळियाना में छोदो के होसले बिलन दिखाई दे रहे हैं एक이e मकान में किराई पर रहे तीन गयी परिवारों को चोरों ने अपना निशाना बना लिय चोरों ने मकान में कमरों के ताले तोडकर अल्मारी बक्से से सारा सामान निकाल लिया फिरहाल पीडित परिवारों ने डायल 112 पर मामले की सूच न दे दी है वही मौके पर पहुची डायल 112 जाँच परताल में अब जुद गई है पहले भी थे कभी चोरी हुआ है एक बार और हो चुकी है तो बहुत पैसा गया था बुंदे उंदे जुमकियों की सब चली गई थी पुलिस को दिया मगर पुलिस आई देख के चली गई कुछ नहीं करा ताज मुनुगंज में क्या हुआ आप चोरी हो गई अच्छा आपके परोज में लोग लेते हैं मकान में क्यों लोग जहां हमारे दो घर में हुआ सारे कमरे मुटाले तोड़े हमारे दो घर में जो है बाली निकल गई पैसे निकल गई फुलके थी वह सब ले गए अगवा कैसे ही होई गा दस पानी के लिए दो सगे भाईयों की गोली मारने वाले ग्राम प्रधान को पुलिस ने गिरफतार कर लिया गिरफतार प्रधान के पास से अवैद देसी असलहा भी बरामत क्या गया है थानदे हाथ के ग्राम इमलिया में घटित घटना में राजकुमार नाम के युवक की मौत हो गई थी जबके शिवकुमार गंभी रूप से घायल हो गया था आपको बता दे कि बीते कुछ दिनों से प्रधान सुनील बाबा ने चुबवल का सरकारी पानी रोग दिया था और इसी को लेकर विवाद काफी बढ़ गया था वही मामले पर पुलिस अधीक शक राजेश सकसेना का कहना है कि सियो सिटी वरुन मिश्रा के नेतरितु में बहतर काम करते हुए मुख्यारोपी को इस मामले में गिरफतार कर लिया गया है साथ ही उसके पास से पुलिस ने अवैत तमंचा और कार्दूस भी बरामत किया है एक खटना हुई थी जिसमें सगे दो भाईयों को बोली लगी थी जिसमें तीन लोगों को नामज़त किया गया था तीन लोगों में से दो लोगों को उसी दिन गव्टर किया गया था महतारिक हुए और एक को कल हम लोगों ने गव्टर किया है वडिया बाईपास से जिसमें मुख्य भी थे हैं ये सुनील कुमात जासवार और बाबा ये ग्राम प्रधान भी है उस गाउं के इनके कबजे से जो आला कतल है वो भी वरामत किया गया है और इन्होंने अपने हकना में सनलिपता शुकार भी किया है फिल्हाल हमारे इस बुलिटिन में इतना ही देश अपनदेश की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप देखते रहिए प्राइम टीवी आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार